Heyy Everyone, आज हम बनाएंगे Anda Masala Curry. बहुत ज़्यादा टेस्टी डिश है, सिंपल सी डिश है और इसमें हमें कुछ ज़्यादा चाहिए भी नहीं। बेसिक सी चीज़ों से हम बनाएंगे मज़ेदार सी Anda Masala Curry. सबसे पहले हमें अंडों को बॉईल कर लेना है और यहाँ पे मैं ले रही हूँ आधा कप ऑयल, सरसों के तेल का इस्तेमाल करेंगे हम यहाँ पे। और सारे अंडों को हम फ्राई कर लेंगे। हल्का जब सुनहरा कलर आ जाएगा, गोल्डन कलर आ जाएगा, जब तक हमें अंडों को फ्राई करना है कुछ इस तरह से। जब अंडे अच्छे से फ्राई हो जाएंगे, सारे अंडों में इक्वल कलर आ जाएगा, फिर हम ऑयल में से अंडों को रिमूव कर लेंगे। और हमें कढ़ाई में का ऑयल निकाल लेना है, एक कप में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। बस थोड़ा सा ऑयल हम कढ़ाई में छोड़ देंगे, दो तीन चम्मच, और बाकी हम ऑयल निकाल लेंगे एक कप में। और इस कप का ऑयल का इस्तेमाल करेंगे हम जब हम ग्रेवी बनाएंगे, तो इसको हम साइड में रख देंगे और इस ऑयल में हम चीज़ें फ्राई करेंगे। तो जिसके लिए मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ का प्याज है, पांच लहसुन की कलियां हैं, दो इंच का अदरक का टुकड़ा है और साथ ही साथ लिया है एक टमाटर, बड़े साइज़ का टमाटर ले लेंगे और इन चीज़ों को हम फ्राई करेंगे। तो फर्स्ट हम कढ़ाई में डालेंगे प्याज। हाई फ्लेम पे हमें प्याज भूनना है एक मिनट तक बस। जैसे ये हल्का सा ट्रांसपेरेंट होना स्टार्ट हो जाएगा, फिर हम इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक, दोनों चीज़ डाल देंगे और इसको भी साथ में हम फ्राई कर लेंगे प्याज के। और ये जैसे ही तीन चार मिनट तक कुक होगा, फिर हम डाल देंगे टमाटर और टमाटर के साथ साथ जाएगा नमक। दो चुटकी नमक डाला है, चार मैंने यहाँ पे डाल दी हरी मिर्चें। फिर अच्छे से मिक्स कर देंगे सारी चीज़ों को और साथ ही साथ थोड़ा सा पानी डाल देंगे। इसे मीडियम फ्लेम पे हम ढक्कन ढक के पकाएंगे छः से आठ मिनट तक, जब तक टमाटर अच्छे से कुक नहीं हो जाता, टमाटर की जो मैश वाली कंसिस्टेंसी होती वैसी नहीं हो जाती। तो टमाटर अच्छे से कुक हो जाएगा, लहसुन अदरक सारी चीज़ें अच्छे से कुक हो जाएंगी, प्याज खड़ा खड़ा रहना चाहिए कुछ इस तरह से। फिर हम इस चीज़ को निकाल लेंगे एक प्लेट में, हमें ठंडा कर लेना है अच्छे से। जब ठंडा हो जाएगा फिर हम बना लेंगे इसका एक पेस्ट। मैंने यहाँ पे कढ़ाई को वॉश कर लिया है। फिर हम वही वाला ऑयल डाल देंगे जो हमने बचाया था और साथ ही साथ डाल देंगे वन टीस्पून ज़ीरा, हाफ टी स्पून काली मिर्चें और दो लौंग ऐड कर दूंगी मैं यहाँ पे। दालचीनी का एक छोटा वाला टुकड़ा जाएगा और बड़ी वाली इलायची चली जाएगी। हम सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे, क्रैकल हो जानी चाहिए सारी चीज़ें। फिर हम डाल देंगे पेस्ट जो हमने बनाया था। इसमें मैंने पानी भी ऐड कर लिया है और साथ ही साथ हम थोड़ा पानी और डाल देंगे इसमें और एक बार स्टर कर देंगे ताकि चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। फिर हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। एक चम्मच है लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच है ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच है कश्मीरी मिर्च पाउडर। वैसे तो ये ऑप्शनल है लेकिन आप डालेंगे तो कलर अच्छा आएगा। वन थर्ड स्पून है ये हल्दी पाउडर, एक चम्मच है गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच ही है ये नमक। नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, हमें इन्हें भूनना है तो उससे पहले हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी हम जब भी डालेंगे अगर रिक्वायर्ड है तो यहाँ पे मैं बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ और ढक्कन लगा देंगे। इसे हम जब तक कुक करेंगे जब तक इसमें से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता या फिर जो मसाला है वो एक दानेदार कंसिस्टेंसी वाला नहीं हो जाता, जब तक हम इसे कुक कर लेंगे। तो मसाला तो हमारा अच्छे से भुन गया है। यहाँ पे हम ऐड करेंगे दही। तो दो टेबल स्पून बस हम यहाँ पे दही डालेंगे, ज़्यादा हमें दही नहीं डालना। और इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा दही भी हम कुक कर लेंगे, ढक्कन लगा देंगे और एक और बार हम करीब तीन मिनट चार मिनट तक इसे कुक कर लेंगे। और जैसे ही अच्छे से कुक हो जाएगा, कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे अच्छे से मज़ेदार सा हमारा मसाला कुक हो गया है। अच्छे से एक बार चला भी देंगे, फिर हम इसमें ऐड कर देंगे अंडे जो हमने फ्राई करके रखे थे। तो यहाँ पे मैं अंडे को डाल दूंगी, सारे सारे अंडे हमने यहाँ पे डाल दिए, अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो हमें मसाले में अंडों को अच्छे से भून लेना है कुछ देर के लिए। अच्छे से अंडे जब चारों तरफ से कवर हो जाएंगे मसाले से, फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे क्योंकि हमारा मसाला थिक है, हमें थोड़ा सा इसे कुक भी करना है, इस वजह से हमने यहाँ पे पानी डाल दिया। अब मीडियम फ्लेम पे इसे कुक होने देंगे पाँच से छः मिनट तक। अब यहाँ पे हमारा जो मसाला है अंडों के साथ में भी पक गया है। इसके साथ हम डाल देंगे यहाँ पे टू टेबल स्पून क्रीम डाल रही हूँ मैं यहाँ पे। आप चाहें तो घर की क्रीम डाल सकते हैं, ये मार्केट वाली फ्रेश क्रीम है। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे Anda curry में। और इसे हमें अब ज़्यादा नहीं पकाना, दो से तीन मिनट तक बस हम इसे पकाएंगे। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट हो गए हैं अंडे को ग्रेवी के साथ पकते हुए। एक बार मिक्स कर देंगे अच्छे से, फिर हम इस पे डाल देंगे हरी मिर्चें, अगर आपको तीखा पसंद है। हरे धनिया डाल देंगे ऊपर से। बस हमारी Anda curry सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसको हम सर्व करेंगे एक सर्विंग ट्रे में और इसको आप खाएं चावलों से, रोटी से, दोनों से ज़बरदस्त लगती, बहुत टेस्टी लगती है। और इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें एंड अपना feedback ज़रूर शेयर करें। अगर रेसिपी पसंद आई तो लाइक this video. ऐसे ही रेसिपीज़ के लिए do subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अमेजिंग रेसिपी के साथ। जब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care of yourself and your family.